हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल, कैसे हो आप लोग? आपके रिजल्ट आए CA Foundation and CA final के, तो सारे बच्चों को जिन्होंने बहुत अच्छे मार्क्स के साथ क्लियर किया है CA Foundation, उनको lots of congratulation from my side, my team Om Trivedi classes. So I am Om Trivedi and you are watching eissm with Om. So friends, all CA finalist जिन्होंने अपने ग्रुप 1 या ग्रुप 2 या ऑलरेडी सीए चार्टर्ड अकाउंटेंट बन चुके हैं, ऐसे हजारों बच्चे, आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ। Lots of congratulations from me and my team. आज के सेशन में अपन कुछ खास बातें करेंगे। रिजल्ट बहुत अच्छा था, नो डाउट, बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं, 20% से अबव कई रिजल्ट्स हैं, अट्रैक्टिव है, बहुत इंथुजियास्टिक रिजल्ट्स रहे हैं और इस पेंडेमिक के टाइम में कुछ अच्छा सुनने को मिला है और आप सब लोग, आपकी फैमिली, आपके पेरेंट्स, आपके टीचर्स आप पे बहुत प्राउड फील करते। और जितने बच्चे अब दिसंबर 21 में अटेम्प्ट देने की तैयारी कर रहे हैं, आइदर फाउंडेशन या फाइनल के बच्चे, उनको मेरी तरफ से, om trivedi की तरफ से बेस्ट विशेष। आज के सेशन में बच्चे हम बात करेंगे बेसिकली उन बच्चों से मैं बात करना चाहूँगा। वीडियो आप लास्ट तक देखेंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, शेयर करेंगे अपने दोस्तों के साथ। जिन बच्चों ने CA Foundation अभी अभी क्लियर किया और वो अब ca intermediate के, ca intermediate के स्टूडेंट हो चुके हैं, उन सब की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। I will share my experience with all my scorers, rank holders, कि हमारी स्ट्रैटेजी कैसी रहती थी इतने साल के मेंटरशिप में, मैंने क्या एक्सपीरियंस किया है। जब भी CA Foundation का बच्चा आता है तो मैं उसे क्या डिस्कस करता हूँ, मेरी स्ट्रेटजीज क्या है। आपने ऑब्वियसली आपके बहुत सारे सीनियर्स, आपके टीचर्स और भी आपके कलीग्स आपसे बहुत सारी ऐसी स्ट्रेटजीज डिस्कस कर रहे होंगे, बट लेट्स डिस्कस एंड वो वीडियो को लास्ट तक देखना। मैं डिस्कस करूंगा कि कब स्टार्ट करके हमें ग्रुप 1 देना चाहिए, ग्रुप 2 देना चाहिए, बोथ ग्रुप देने चाहिए, किन पेपर की क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखना बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ मेरे कुछ अपने एक्सपीरियंस रहे हैं कुछ ऐसे बच्चों से, there was twenty third rank holder Shubham Agarwal, उसने CA Foundation देने के साथ ही अपने ca intermediate की तैयारी शुरू करी थी और मुझे याद है कि उसने अकाउंट्स एंड eissm सबसे पहले शुरू किया था, क्योंकि उसे लगता था कि eissm एक ऐसा पेपर है, अकाउंट्स ऐसा पेपर है जिसमें बहुत सारे AMENDMENTS एज सच नहीं आते, कोई मेजर AMENDMENTS नहीं आते और आते हैं तो वो कवर करा ही देते टीचर लोग। तो कैसे हम क्या स्ट्रेटजी लेके चलेंगे डिस्कस करते हैं। चलो, तो आप सबसे पहले मिड सितंबर में ऑलरेडी हो, आपके एग्जाम हो चुके हैं, you have passed with flying colour, you are now into ca intermediate. तो सबसे पहले तो ये एहसास ही बहुत अच्छा है कि हम ca inter के अंदर आ चुके हैं और ca inter के अंदर जैसे ही आते हैं हमारी जिम्मेदारी, हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बड़ी हो जाती है। बच्चे, जैसा आप सबको पता है, ca intermediate में ग्रुप 1 होगा जिसमें 4 पेपर होंगे, ग्रुप 2 होगा जिसमें अगेन 4 पेपर्स होंगे। ग्रुप 1 में आपके पास अकाउंट्स होगा, आपके पास लॉ होगा, आपके पास CMA cost and management accounting होगी और साथ ही साथ आपके पास टैक्सेशन होंगे। ये 4 पेपर होंगे। और ग्रुप 2 में आपके पास होंगे खास करके advance accounting, auditing, EISSM and FM eco. ये 8 पेपर्स हैं।
तो my first suggestion to you guys will be that आप सबसे पहले तो तैयारी करो बोथ ग्रुप की। आप एक ग्रुप के बारे में तो अभी बिल्कुल मत सोचना। मुझे पता है आपको बहुत सारे लोग बोलेंगे एक ग्रुप टारगेट कर ले, ऐसे कर ले, वैसे कर ले, तो मई 22 में एग्जाम दे ले। मुझे पता है ये एक कॉमन फेनोमेना है। आपको लोग बोलेंगे समय मत बर्बाद कर, अटेम्प्ट मत वेस्ट कर, तू सीधा जाओ और मई 22 में एक ग्रुप तो कर ही ले। पता है क्या है, ये नी जर्क रिएक्शन है, शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी है मेरे दोस्त, इस पे नहीं जाना। अगर मेरी थोड़ी बहुत आप सुनोगे, अगर आपने थोड़ा बहुत भी मेरी स्ट्रेटजी पे यकीन है, I will tell you go for November 22 attempts with both group preparation, क्योंकि बोथ ग्रुप में आपके पास होने की पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है, आपके पास समय पूरा होगा। इस बार लेट अटेम्प्ट था, लेट रिजल्ट आया है, आप ऑलरेडी मान के चलो कि एक महीने तो डिलेड हो, ठीक है, और उसमें से मई 22 it will be too early, आपको और भी बहुत सारी चीजें करनी है, प्रिपरेशन, कोचिंग क्लासेस कहाँ करें नहीं करें, बहुत सारा समय लगता है इन चीजों में। नवंबर 22 अटेम्प्ट आप बोथ ग्रुप के लिए जाओ, आपके पास आप अपना एक अटेम्प्ट इमीडिएटली एक ग्रुप के चक्कर में ना पड़ो। बोथ ग्रुप में आपके रैंक आने के भी चांसेस होते हैं और पास होने के भी जो रेशियो होता है ना, अगर ऐसे अमूमन आप बोलोगे कि 50-50 है तो मैं बोलूंगा इस केस में आपका 75-25 है। Now you have to choose where you want to go, right? Either तुम नी जर्क रिएक्शन देना चाहते हो या थोड़ा स्प्रेड आउट होके थोड़ा अच्छे से प्रिपेयर करके, क्योंकि आप सबको पता होना चाहिए कि जो इंस्टीट्यूट का नया स्टाइल है, काफी कुछ इंस्टीट्यूट के एग्जाम पैटर्न में बदलाव है। CA Inter में रटने वाला काम थोड़ा कम हुआ है, काफी case scenario, practical questions, industry oriented questions, ऐसे क्वेश्चन आने लगे। तो क्या है, इसके आने से चीजें भारी नहीं हुई हैं, एमसीक्यूज आसानी हुई है, लेकिन आपको थरो स्टडी करने की जरूरत पड़ेगी, एक बड़े पर्सपेक्टिव से पढ़ने की जरूरत पड़ेगी। क्या करें सर ऐसे टाइम में? बेटा जो मेरी सजेशन है कि अगर हम मिड सितंबर में हैं तो हम ना अपने छोटे-छोटे पड़ाव बनाते हैं, मतलब स्मॉल मिलाते जाओ, लार्ज बनाते जाओ। सो पहला ब्रेक मैं कहूंगा आपको लेना चाहिए फरवरी में। सितंबर टू फरवरी फर्स्ट चंक उठाओ और इसकी प्लानिंग करो कि मैं सितंबर टू फरवरी क्या करने वाला हूं। ऑफ कोर्स आप पेपर्स उठाने वाले हो, आपके पास ना जब बोथ ग्रुप टारगेट कर रहे हो तो आपके पास ग्रुप 1 के 4 paper, 4 paper and group 2 के 4 पेपर्स नहीं है। आपके पास सिंपली आपके पास 8 पेपर्स हैं और 8 के 8 पेपर्स में कोई डिस्पैरिटी नहीं है, सब 100 मार्क्स के पेपर है, एट द रेट 100 मार्क्स। तो जब इंस्टीट्यूट भेदभाव नहीं करता, आपने भी नहीं करना है। स्ट्रैटेजी क्या कहती है, मेरे हिसाब से आपको शुरुआत में ग्रुप 1 के और ग्रुप 2 के दोनों के कुछ पेपर पिक करने चाहिए। अगर तो तुम जुगाड़ सिस्टम से चलना चाहते हो कि ग्रुप 1 देना है मई 22 में, ऐसे बहुत सारे बच्चे लोग आपको टीचर सजेशन देंगे बेटा ग्रुप 1 कर लो, ग्रुप 2 तो ग्रुप ऑफ डेथ है, बिल्कुल गलत बात है, डराते हैं बच्चों को। ग्रुप ऑफ डेथ जैसी कोई चीज़ नहीं होती, आपके पास एट पेपर्स हैं, स्टे मोटिवेटेड, कुछ भी नहीं है। आपने पास तो वो भी करना है। फाउंडेशन में भी चार पेपर थे, आपने ये तो नहीं सोचा कि दो पेपर एमसीक्यू वाले और दो सब्जेक्टिव है, पास तो तुमने सारे किए हैं यार, और बड़े अच्छे नंबर आए यार तुम लोगों के, मैंने मार्क्स देखे। मेरे भी बीसीके के बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो बहुत अच्छे नंबर से पास हुए हैं, ठीक है। ग्रुप वन एंड ग्रुप टू दोनों के कुछ पेपर उठाओ, यहाँ पे आपके पास अपॉर्चुनिटी है। ग्रुप वन में खासकर सबसे पहले आपको उठाना चाहिए अकाउंटिंग, एक सही टीचर का सिलेक्शन करना चाहिए, अकाउंटिंग या सेल्फ स्टडी करना चाहते हो डिपेंड्स। उसके बाद आपको लेना चाहिए कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग, और साथ ही साथ व्हाट आई विल सजेस्ट कि जैसे ही अकाउंटिंग खत्म हो, इसके ओवर होने के बाद से टू मंथ्स या टू एंड हाफ मंथ्स में तुम्हारी अकाउंटिंग अगर खत्म होती है, go for advance accounts back to back. Group two का ये पेपर बैक टू बैक पिक करो, ठीक है। और साथ ही साथ ग्रुप टू के दो और पेपर्स, एक मैं प्रैक्टिकल बोलूंगा एफ एम इको, जो आपको पता है आप कॉस्ट अकाउंट्स एडवांस अकाउंट्स के साथ एफ एम इको आपके लिए रिलेटिवली एक सिमिलैरिटी क्रिएट करेगी, जिससे कि आपकी प्रिपरेशन को धार मिलेगी। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को जल्दी तैयार करो, रीजन है कि आपको इसमें प्रैक्टिस करनी होती है और कॉन्टिन्यूअसली करते रहनी पड़ती है, राइट। तुम्हारे दिमाग में चल होगा सर आपने लॉ और टैक्सेशन की ना, का नाम नहीं लिया, ठीक है, मैं अभी नाम लूंगा भी नहीं। What I will suggest is group one से आप अकाउंट्स सीएमए, ग्रुप टू से आप एडवांस अकाउंट एफएम इको, प्लस एक पेपर है जिसका नाम है EIS-SM, जो बहुत लोगों ने बवाल मचा रखा है, डराता भी है, परेशान करता है, बोल, बहुत सारे लोगों ने तो ऐसा शोर मचा रखा है, लोग इसी वजह से सेकंड ग्रुप फेल करते हैं, बोथ ग्रुप रह जाते हैं, या एसएसएम टेढ़ा है एड़ा है, कुछ नहीं है। सिंपल सा एक बच्चे एक पेपर है जिसमें कंसिस्टेंसी चाहिए होती है, जिसमें AMENDMENTS नहीं आते हैं, कि स्टैटिक पेपर है, अभी तैयार कर लो और रोज आधे आधे घंटे थ्रू आउट द ईयर धीरे धीरे रिवाइज करते रहो, मस्त रहो, ठीक है। एकदम मैं आपको एक जेन्युइन स्ट्रैटेजी बता रहा हूं जो बड़े सक्सेसफुल और रैंकर्स भी आपको जरूर बताएंगे, वो बताते भी हैं। इसी तरह से फाइनल में भी स्ट्रैटेजीज होती है, वो ऐसे ही मिक्स बनाई जाती है। जब आप बोथ ग्रुप टारगेट करते हो तो आप ग्रुप वन ग्रुप टू की तरह नहीं देखते। हाँ, अगर आपको अपने पे डाउट है कि मैं पता नहीं मई 22 में जाके या नवंबर 22 में जाके मैं एक ही ग्रुप देने वाला हूं, then you have the choices, right. ऐसी स्ट्रेटजी देने के पीछे कुछ लॉजिक है जो मैं अभी आपको क्लियर करूंगा, आप वीडियो देखते रहो। तो इसके बाद what I will suggest, go for EIS-SM। तो सर ये आप कहना चाहते हो कि मिड सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, साढ़े पांच महीने हैं और मैं आपको टारगेट दे रहा हूं फाइव पेपर्स कंप्लीट करने का, जो बहुत ईजी है, मुश्किल नहीं है। थ्री, थ्री एंड हाफ मंथ्स में आपका एक ग्रुप का कोचिंग या मैक्सिमम फोर मंथ्स में एक ग्रुप का कोचिंग नॉर्मली खत्म होता है।
अगर जो इंस्टीट्यूशन इससे ज़्यादा डिले कर रहे हैं, इसका मतलब आप बहुत सारा टाइम ट्रेवलिंग टाइम वेस्ट कर रहे हो। कहीं ना कहीं आप फेस टू फेस के चक्कर में पड़े हो, ट्रेवल कर रहे हो, अपना समय बर्बाद कर रहे हो और फिर आप सिलेबस को लंबा खींच रहे हो। जहां आपको रोज दो या तीन पेपर पढ़ने चाहिए थे, आप वहां कहीं ना कहीं फेस टू फेस के चक्कर में या ऐसे लोगों ने आपको समझा दिया है कुछ उल्टा पुल्टा, बेटा अभी पेंडेमिक है, पेंडेमिक है, कॉन्टिन्यूड है, थर्ड वेव की बातें हो रही हैं। मैं as a teacher and as your guardian मैं सजेस्ट नहीं करूंगा अभी कहीं भी जाओ। हमने खुद से ऑफिसेस नहीं खोले, जबकि हमें बहुत सारे लोगों ने कहा हमारा ऑफिस बंद पड़ा है पिछले डेढ़ साल से, हमने अपना ऑफिस नहीं खोला है, फेस टू फेस का क्लास नहीं खोली है। कई जगह गवर्नमेंट भी रेस्ट्रिक्शन लगाती है और भगवान ना करे किसी को कुछ हो तो मैं क्या मुंह दिखाऊंगा अपने स्टूडेंट्स को, पेरेंट्स को क्या दिखाऊंगा। अभी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है Google Drive, pen drive, latest recording, HD recording with face with live class option and query support option. ठीक है, आज तो टेक्नोलॉजी इतनी तेज हो चुकी है, आपको लाइव क्वेरी मिलती है, लाइव सपोर्ट मिलता है, लाइव टेस्ट होते हैं। जिनके पास नहीं है उनकी बात अलग है, मैं तो लाइव टेस्ट लेता हूं बच्चों के, कैमरे के सामने बिठा के बच्चों के टेस्ट चल रहे होते पूरे इंडिया में, हजारों बच्चे देख रहे होते। तो आपको ये पांच पेपर पहले पिक करने चाहिए और फरवरी तक टारगेट करके कंप्लीट करना चाहिए। ऐसा सब तुम लोग जानते हो, EIS मेरा पेपर है, अगर मुझसे कोई सपोर्ट चाहिए, what I can do is, सारे CA Foundation के बच्चों के लिए मेरे पास एक गिफ्ट है, ऑफर है कि अगर आप रैंक वन टू टेन स्कोर करके आए हो, आपको भाई मैं eissm फ्री दे रहा हूं, कुछ नहीं चार्ज होगा आपको, इंक्रिप्शन बुक कुछ चार्ज नहीं होगी। Just call my office at double nine five three nine triple two seven two, इस नंबर पे कॉल कीजिए, अपने डॉक्यूमेंट आप सबमिट कर दीजिए उनको, आप मेरी eissm की क्लासेस विद books फ्री ले जाइए। और बेस्ट वाली classes full course, full course में भी प्रीमियम फुल कोर्स जिसकी कीमत अभी बारह से चौदह हजार रुपए बच्चे देते, फ्री है। रैंक इलेवन टू फिफ्टी है, उनको सीधा सीधा मैं फिफ्टी परसेंट ऑफ कर रहा हूं, डिस्काउंट दे रहा हूं अपने जो भी प्राइसेस हैं उसके ऊपर, ठीक है, एवरीथिंग। और बाकी कोई भी बच्चा हो जो CA Foundation अभी अभी जिसने पास किया है, अगले एक महीने तक, अगले एक महीने तक आप बुकिंग ले लो, आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है, स्ट्रेट डिस्काउंट हमारी तरफ से दिया जा रहा है। ये चीजें हम ऑफर कर सकते हैं। क्लास की क्वालिटी, कोर्स के लेक्चर्स की क्वालिटी, आप मार्केट से फीडबैक सर्वे ले सकते हो, मुझे कुछ भी बोलने की जरूरत नहीं है। मेरे वीडियो लेक्चर मेरे यूट्यूब पे देख सकते हो। Case based, scenario based, practical questions के साथ जिस तरह से मैं पढ़ा रहा हूं उस तरह से आप तमाम फीडबैक ले सकते हो, जो लेटेस्ट पैटर्न है icai का उसके हिसाब से। मोस्ट ऑफ ऑल, इतना तो तुम लोग जानते हो, तुम्हारे CA Foundation के बीसीके का स्टडी मैट भी मैंने तुम लोगों के लिए लिखा, साथ ही साथ eissm के स्टडी मैट में भी मेरा कंट्रीब्यूशन है जो तुम पढ़ने वाले हो, अभी इंस्टीट्यूट तुम्हें देने वाला है।
तो आई थिंक इससे ज़्यादा रिलायबिलिटी और क्या दे सकता हूं मैं तुम्हारे लिए, ठीक है। बाकी अब सर बात हो गई पांच पेपर्स की, फरवरी के बाद क्या? What I will suggest is कि एक पड़ाव और डालते हैं फरवरी के बाद, वो डालते हैं बेटा जून में, मतलब मार्च अप्रैल मई जून। और इस टाइम आपके पास तीन पेपर आपके पास हैं जो काफी एक दूसरे से रिलेटेड है। आप बोलोगे कौन कौन से बेटा? ऑडिटिंग, लॉ, ये दोनों हमेशा कोशिश करो एक साथ पढ़ो, एंड टैक्सेशन। सीधी सी बात है सर, इसमें से दो पेपर लॉ एंड टैक्सेशन जो फर्स्ट ग्रुप के थे, आपने अब क्यों बोला पढ़ने के लिए? क्योंकि बेटा इसमें लगातार AMENDMENTS आते रहते हैं, ठीक है। जो नवंबर अटेम्प्ट के AMENDMENTS होंगे जो एप्लीकेबल होंगे ऑन और बिफोर थर्टीएथ जून तक के जो एप्लीकेबल होते हैं, आपको पता हो, सॉरी अप्रैल तक, सॉरी अप्रैल थर्टीएथ अप्रैल तक के जो भी AMENDMENTS होंगे वो आपके इस अटेम्प्ट में एप्लीकेबल होते हैं, ठीक है। तो मैं इसलिए सजेस्ट कर रहा हूं कि ऑडिट एंड लॉ आपस में काफी इंटरकनेक्टेड है। जब आप पढ़ोगे आपको समझ में आएगा, आपके टीचर, आपके फ्रेंड्स, आपके सीनियर्स बताएंगे। और टैक्सेशन, तो ये सारे AMENDMENTS जो भी एप्लीकेबल होंगे, लीगल जितने लॉ के पेपर होते हैं उससे रिलेटेड पेपर होते हैं, आपको अटेम्प्ट के थोड़े दिन पहले इमीडिएट पढ़ के जाने चाहिए, लेटेस्ट। इसलिए मैंने बहुत स्मार्ट आपको स्टडी अप्रोच दिया है। मे बी अलग-अलग लोग अलग-अलग चीजें सजेस्ट कर सकते हैं। What I will suggest is this. उसके बाद आपके पास जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, चार महीने, proper four months for revision. You have revision time. चार महीने में दो ग्रुप की बहुत अच्छी वाली रिवीजन होती है, बट तुम्हें टाइम स्केड्यूल को मैच करना पड़ेगा, नहीं तो अगर रिलैक्स होके बैठे रहे कि या बोरा डूबन डरा रहा किनारे पैठ, जिन ढूंढा तिन पाइयां गहरे पानी पैठ, जो गोता लगाएगा डाइवर उसको मोती मिलेगी, सीधी सी बात है। जो बैठे रहे सोचते रहे बहुत टाइम है यार, ठीक है। शा क्लास में कहता हूं कि आंखों से दूर ना हो दिल से उतर जाएगा, वक्त का क्या है, गुजरता है गुजर जाएगा। Don't wait, time will not wait for you my dear friends. So आप बिल्कुल आराम से शुरू करो, this is the best time. आज अभी शुरू करने का सबसे अच्छा वक्त है। किसी पंडित जी के पास जाने की कोई जरूरत नहीं है कि आप जन्म पत्री दिखा के फिर शुरू करते हैं भगवान का शुभ मुहूर्त लेके, कुछ नहीं है। अपने स्टडी मैट सारे चीज़ रजिस्ट्रेशन वगैरह कंप्लीट करा के फटाफट क्लासेस शुरू करो जो भी देखनी है। फर्स्ट ग्रुप सेकंड ग्रुप जैसी अब कोई चीज़ तुम्हारे लिए नहीं है, तुम्हारे लिए एक ही चीज़ है, बोथ ग्रुप। और मछली के उस आंख पे टारगेट करो नवंबर 22, sufficient time with ease, rank को टारगेट करो और बोथ ग्रुप को टारगेट करो। वर्स्ट केस में तुम्हारे बोथ ग्रुप तो निकलने ही वाले हैं विद फ्लाइंग कलर्स, और तुम्हें यकीन नहीं होगा कि जब तुम रैंक लेके आते हो या बोथ ग्रुप क्लियर करते हो तुम्हें इंडस्ट्री में कितना फ़ायदा मिलता है, तुम्हारे आर्टिकलशिप में तुम्हें कितना फ़ायदा मिलता है, तुम्हें आगे तुम्हारे करियर में कितना फ़ायदा मिलता है। अब ये आपको डिसाइड करना है, आप सारे फ़ायदे कलेक्ट करना चाहते हो या आप वेटिंग गेम करना चाहते हो। और क्लासेस टाइम नहीं वेस्ट करना, रिकॉर्डेड, लेटेस्ट रिकॉर्डिंग, अच्छे टीचर्स की, लेटेस्ट ट्रस्टवर्दी टीचर्स की, जिनका ब्रांड, जिनका नाम, जिनके फीडबैक, हो सकता है बड़े-बड़े नाम हो फीडबैक खराब हो, या बहुत छोटे-छोटे नाम हो फीडबैक बहुत अच्छा हो। I don't understand, I will not say anything, but आप सब क्या रिव्यू, फीडबैक और लेटेस्ट पैटर्न के हिसाब से कौन टीचिंग कर रहा है, ये सब बातों की जानकारी लेके आप टीचर सेलेक्ट कर सकते हो। कुछ नाम मैं बता दूंगा अपनी तरफ से। एडवांस अकाउंट्स के लिए, अकाउंट्स के लिए I will always suggest Praveen sir, Praveen Jindal sir. If you ask me auditing, I will say, uh, you go for, uh, Kapil Goyal sir. Uh, and if you say EISSM, of course I will suggest my name. Rest you have all the choices. You can think, पता नहीं आपको कोई और टीचर सूट करे तो आप उनके साथ जा सकते हो। मेरे पेपर में कोई खास बात नहीं है। This is something that you have to decide. Though I say that I teach the best, I give my best, uh, but I don't claim that I am number 1 or number 2 or number 3, anything like that. At the same time, if you ask me law, I will say Darshan Khare sir. To be honest, these are best faculties in their field. तो ये तो हो गई, थोड़े से मैंने नाम लिए, मे बी कि मैं थोड़ा पसंद करता हूँगा, बट आप अपना फीडबैक, अपने रिव्यूज, अपना मार्केट सर्वे सब करके you can decide. Try for the both, both groups. Go for these papers first, I will say, and then all law related and amendment related papers at the end of your, uh, in the second part, second journey में वो करो। 8 papers complete करके पूरे 4 महीने लगा के revision करो और अपना attempt दो। All the best for your attempt in November 22. This is my suggestion. And not last but not the least, I will again congratulate you for your success, your parents, your family members, and at the same time, those people who are going to give their attempt in December 21. Again, I will wish them all the best. And EISSM में if you need any of my help, this is how I can, you know, uh, offer my help to our CA Foundation students. Rank holders हो, आप कोई भी स्टूडेंट हो, अगले एक महीने में आप कांटेक्ट करो, आपको ये चीज़ें मेरे ऑफिस से इस नंबर पे अवेलेबल हो जाएंगी। Rest I will say all the best. You are watching EIS-SM with Om. Thank you so much. See you in another video. Video को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। स्ट्रैटेजी अच्छी लगी हो, काम करती हो, आप पे सक्सेसफुली कॉम्पिटिटिव एडवांटेज दे जाती हो, तो याद करना दुआओं में। All the best, bye bye.